Hi guys welcome back to HrithviBahal and Mumma Rocks. Good morning, सुबह का टाइम है तो जल्दी से गुड मॉर्निंग लिखते हुए एक कमेंट कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। हरिथवी ने शोर मचा रखा है वॉइस ओवर के टाइम क्योंकि मिस्टर बहल आ चुके हैं तो वो उनके साथ लगी हुई है। हेलो गाइस, यहाँ पे मैं आपको हाई कर रही हूँ। सुबह का टाइम है और ये मैंने मेहंदी शहंदी खूब अच्छे से लगाई हुई है क्योंकि मेरी देवरानी के भाई की शादी थी तो मिस्टर बहल के आते ही हम लोग शादी पे चले गए थे। वो आए ही उनकी शादी के लिए थे तो मैंने अच्छे से मेहंदी वहंदी लगाई। और ये शादी के अगले दिन है तो दो दिन घर में ना मैंने काम नहीं किया अच्छे से, जैसे घर खाना वाना तो बना नहीं, तो ना मुझे ऐसा लगा था किचन गंदा गंदा सा हो गया है। और वैसे भी अब वो नहा रहे थे मिस्टर बहल, तो जब वो आ जाते हैं वो मुझे सफाइयाँ नहीं करने देते, तो मैंने मौके पे चौका लगा दिया, जहाँ बोल लीजिए मौके का फ़ायदा उठाया और मैंने सोचा ये नहा रहे हैं तो किचन को साफ़ कर लेती हूँ। तो यहाँ पे आ, सारा सुबह का नाश्ता वाश्ता हो गया था सबका, मम्मी अपना लग गए थे काम वाम करने, अपनी किचन को साफ़ कर रहे थे तो मैं अपनी किचन को साफ़ कर रही थी यहाँ पे। और मैंने सबसे पहले सेल्फ़ को अच्छे से गीला किया, उसके ऊपर फिर साबुन लगाया। ये मैं बहुत आराम से, मैं ना बड़े आराम से बड़े सिंपल से तरीके से अपनी किचन को साफ़ कर लेती हूँ। मैंने पहले सेल्फ गीला किया, उस पर साबुन लगाया, वही डिश वॉशर, और एक टावल ले लिया, उसको दो कॉर्नर से मैंने गीला कर लिया, बीच में से सूखा था। और सबसे पहले पहले सूखे टावल से मैं सारा साबुन उतार लेती हूँ, फिर एक कॉर्नर गीला करती हूँ, उस कॉर्नर से उसकी सफाई करती हूँ, फिर दूसरा कॉर्नर गीला करके उससे उसकी सफाई करती हूँ। इस तरह से क्या होता है कि कपड़े भी जल्द आ, कम लगते हैं और जल्दी जल्दी जो है वो किचन साफ़ हो जाती है। क्योंकि मुझे फ़ायदा उठाना था मिस्टर बहल के नहाते नहाते ही मुझे ये काम ख़त्म करना। ये मेरी दवाइयाँ हैं, देखिए ढेर सारी दवाइयाँ मुझे खानी पड़ती हैं और फिर लगना पड़ता है काम पे। दूध बॉयल हो गया था, आज भी हमें फंक्शन था उन्हीं के घर पे, तो वहाँ पे भी जाना था, तो मैंने सोचा पहले पहले जो है वो मैं सफाइयाँ कर लेती हूँ। व्लॉग वगैरह मैंने नहीं बनाए क्योंकि आपको पता है फ़ोन भी ख़राब है और वैसे भी तबीयत कुछ इस तरह से चलती है कि मेरा दिल ही नहीं करता होता। बहुत हिम्मत करते हुए काम शुरू करती हूँ और ये कर रही हूँ मैं चिमनी साफ़। तो बात करते हैं क्लीनिंग के छोटे छोटे टिप्स की जो हम मैं हमेशा आपके साथ शेयर करती हूँ, आप लोगों को अच्छे भी लगते हैं और आप क्लीनिंग वाली वीडियोस को प्यार भी देते हो, उसके लिए thank you. Chimney एक ऐसा जो पोर्शन होता है ना, ऐसा हिस्सा होता है हमारे किचन का, अगर वो साफ़ है तो आपकी किचन बिल्कुल साफ़ लगती है, चिमनी और सिंक। तो चिमनी को भी रोज़ जो है वो गीला कपड़ा लेके अच्छे से ऊपर से साफ़ करें। हाँ, ये कैफ की चिमनी है, अच्छे से इसमें ऑयल वगैरह इकट्ठा हो जाता है। और यहाँ पे मैं दवाइयाँ खा रही थी और साथ साथ काम कर रही थी। तो मैं क्या करती हूँ, वीकली जो अपनी क्लीनिंग करती हूँ, वैसे तो आपको पता ही है मैं किचन को रोज़ ही उतना टाइम देती हूँ कि मुझे वीकली मंथली क्लीनिंग पे डिपेंड ना रहना पड़े।
तो मैं क्या करती हूँ, इस तरह से चिमनी को ऊपर से अच्छे से जो बाहर से भी साबुन लगा के कपड़े से जो है साफ़ कर लेती हूँ, क्योंकि अंदर से मेरी चिमनी इतनी गंदी नहीं होती है। अगर आप अच्छे से ध्यान रखते हैं, इसके वर्किंग सिस्टम का अच्छे से ध्यान रखते हैं, फ़िल्टर्स को अच्छे से साफ़ करते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो आज का मेन का टिप ये है कि अगर आप हमेशा अपनी किचन को साफ़ सुथरा जो है वो दिखना चाहते हो, अट्रैक्शन पॉइंट बना के रखना चाहते हो अपनी किचन का, तो चिमनी को रोज़ भी गीले कपड़े से साफ़ करें और हफ्ते में एक बार कम से कम इस तरह से साबुन लेके उसको अच्छे से बाहर से साफ़ कर दें। तो मंथली एक बार भी आप चिमनी के फ़िल्टर्स को साफ़ करते हैं ना तो वो चल जाती है, कोई भी ऐसा ऑयलिंग का चक्कर नहीं पड़ता। तो फर्स्ट टिप ये हो गया। सेकेंड टिप ये था कि जब भी आप किचन को साफ़ करते हो तो धोने पानी का खिलारा कम डालें। अगर आपको जल्दी से अपनी किचन को साफ़ करनी है तो इस तरह से एक बड़ा टावल ले लें और उसको, उसके पोर्शंस को, कॉर्नर्स को धीरे धीरे इस तरह से यूज़ करते जाएं। कभी एक कॉर्नर को गीला कर लिया, फिर उसको, फिर सेंटर से, फिर साइड से। इस तरह से कपड़े भी कम लगते हैं। अगर हम पानी से धोने बैठे तो बहुत ज़्यादा मेस हो जाता है और टाइम भी ज़्यादा लगता है और उसमें आपके एफर्ट्स भी ज़्यादा लगते हैं। अगर आप मेरे तरह बीमारीग्रस्त इंसान हैं तो आप इस तरह से छोटे-छोटे जो है वो टिप्स यूज़ करते हुए अपनी किचन को अच्छे से साफ़ रख सकते हैं। और स्पेशली गर्मियों में तो आपको अपनी किचन का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है, स्पेशली अपने गैस स्टोव्स का। और दो दिन जो है चाय वाय भी मैंने नहीं बनाई है, ये मिस्टर बहल ही बना रहे थे। जब से वो आते हैं फिर वो चाय बहुत अच्छी सी बनाते हैं, कड़क सी, तो उसका थोड़ा सा मैस ये हो जाता है कि गैस स्टोव का थोड़ा सा राम नाम सत्य हो जाता है, तो उसको सफाई करना बहुत ज़रूरी है। तो उसकी भी डीप क्लीनिंग ज़रूर करें, क्योंकि मेरी किचन में सच्ची में बोलूँ तो चींटियाँ बहुत आती हैं, क्योंकि ये विंडो साइड लगती है और बाहर है तुलसी का पौधा और एक दो पौधे और हैं, तो चींटियाँ बहुत आती हैं। इसलिए किचन की सफाई गर्मियों में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। गैस स्टोव के लिए आप अलग से क्लीनर बना के रख सकते हैं, जिसमें एक भाग सिरके का, एक भाग पानी का और थोड़ा सा एक चम्मच जो है वो डिश वॉशर डाल के रख सकते हैं। लेकिन अगर आप मेरी तरह फ्री टाइम है, किचन की सफाई के लवर हो, तो आप इस तरह से उसको अच्छे से साफ़ कर सकते हो। और डेली साफ़ कर लो तो बहुत ही अच्छी बात है, दिन में दो बार करो तो फिर तो क्या ही कहना। उसके बर्नर्स को अच्छे से साफ़ करें। बर्नर्स कभी भी उनका कलर जो है वो चेंज नहीं होता अगर आप उनको अच्छे से सफाई करते हैं। इस तरह के छोटे-छोटे ब्रश लेके रख सकते हैं। ये near about forty forty five rupees का एक सेट आता है, जिसमें तीन तरह के ब्रशेज़ होते हैं जो आपकी क्लीनिंग का बहुत ही अच्छा बना देते हैं। तो बस ये इलेक्ट्रिक है तो इसको पानी से धोने का तो मतलब बनता ही नहीं है, तो इसे भी मैं कपड़े से ही साफ़ करती हूँ। और नेक्स्ट टिप ये है कि जो भी आपकी गैस स्टोव के पीछे शीट होती है उसको भी अच्छे से डेली साफ़ करें, टाइल्स को अच्छे से साफ़ करें। जो भी तड़का वगैरह लगाते हुए छींटे इधर उधर पड़ते हैं वो ज़्यादा गंदगी करते हैं। और कई बार ऐसी गंदगी होती है जो दिखाई नहीं देती लेकिन हाथ लगने से बहुत ज़्यादा फील होती है, तो उसे भी करें। तो गैस साफ़ करने के लिए जो सबसे फर्स्ट कपड़ा मैं यूज़ करती हूँ वो एक फटी पुरानी जो होती है बनायन टाइप का कपड़ा, नायलॉन टाइप का कपड़ा लेती हूँ गीला करके, ताकि साबुन जो है पूरा अच्छी तरह से उठ जाए। फिर उसके बाद कोई भी आप कपड़ा जो है वो यूज़ कर सकते हो। तो चलिए लाइक कर दीजिए फटाफट से, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो शेयर भी कर दीजिए। गर्मियों में मक्खियाँ भी किचन में बहुत ज़्यादा आती हैं तो आपके किचन में अगर सफाई रहती है तो आप मक्खियों को दूर भगा सकते हैं। नेक्स्ट टिप ये है कि जब भी आप किचन में कोई भी सामान रखते हैं, जैसे सिंपली देखिए मैंने दूध बॉयल करके रखा है तो ढकते तो हम हैं ही तो आपके जो किचन के कपड़े होते हैं साफ़ सुथरे, आप उनसे भी ढक के रख सकते हैं। अगर कोई खाने की चीज़ आपको बाहर रखनी है, जैसे मैं सब्ज़ी वगैरह सुबह ही बना के फिर किचन शॉप पे चली जाती हूँ तो आप उसको कपड़े से भी ज़रूर ढकें क्योंकि मक्खियाँ ज़रूर आ जाती हैं। नेक्स्ट टिप ये है, जब भी आप किचन की सफाई करना शुरू करते हैं तो अच्छा होगा आप लंच वगैरह अगर आप सुबह कर रहे हैं तो लंच पहले ही बना के रख लें, क्योंकि थकावट हो जाती है, बाद में दिल नहीं करता। पहला पॉइंट ये, और दूसरा पॉइंट, जब किचन को इतनी अच्छे से साफ़ किया है फिर से खाना बनाएंगे तो गंदी हो जाएगी, है ना। तो आप खाना वगैरह पहले बना के रख सकते हैं, बर्तन वगैरह सारे पहले ही धो लें ताकि किचन फिर एकदम जो है आपकी जगमगा जाए। उसके बाद उसके बाद आपको ये काम करना है कि जो आपका सिंक एरिया होता है उसका अंडर कैबिनेट भी बहुत अच्छे से आपको साफ़ रखना है, और जो उसकी टाइल्स होती हैं वहाँ पे भी टाइम टू टाइम आपको सफाई करते रहना है। छींटे बढ़ जाते हैं, उससे भी बहुत ज़्यादा गंदगी होती है। आपका ड्रेनेज सिस्टम, आपका सिंक का जो ड्रेनेज है उसको क्लियर रखें, बाल्टी भर के साफ़ पानी की गर्मियों में उसमें ज़रूर फेंकें। गर्म पानी फेंक सकते हैं, ल्यूक वार्म ज़्यादा गर्म ना रखें, अगर आपकी पाइप सेंसिटिव है तो वो फट सकती है। नेक्स्ट एक टिप ये है कि आप बेकिंग सोडा जो है वो पानी में मिक्स कर सकते हैं, सिरका मिक्स कर सकते हैं और अपने ड्रेनेज सिस्टम में डाल सकते हैं। ना तो स्मेल आएगी ना ही कीड़े करकट आएंगे। कॉकरोच तो यार किचन में बिल्कुल भी नहीं आते जब आप छोटे छोटे टिप्स को ध्यान में रखते हैं तो। ड्रेनेज सिस्टम अगर आपका क्लियर रहता है ना तो आपके जो कॉकरोचेस बिल्कुल नहीं आते। अगर आप अपने सिंक के ड्रेनेज सिस्टम की तरफ ध्यान नहीं देते तो आपके जो किचन में है वो कॉकरोचेस की एंट्री हो जाती है। और उसके बाद बारी आती है अब गैस के बर्नर्स की। सारी सेल्फ साफ़ हो गई है तो अब मैं फटाफट से गैस के बर्नर भी साफ़ कर लूँगी। इनको साफ़ रखने से भी जो है वो गैस होब आपका नया ही रहता है, कभी भी पुराना नहीं होता। मैंने अपनी मम्मा को शुरू से इन चीज़ों को रगड़ते देखा है और मेरे घर में, मेरे मायके घर में बहुत पुराने पुराने जो गैस चूल्हे पड़े हुए हैं जो बिल्कुल नहीं लगते हैं, कोई बोल ही नहीं सकता कि वो इतने पुराने हो गए हैं। तो यहाँ पे मिस्टर बहल आ गए थे और मुझे याद नहीं है उन्होंने मुझे डांटा कि नहीं डांटा। नहीं, उन्होंने मुझे कुछ नहीं बोला था। वैसे उनको बहुत होता है कि तू लग गई अब, वो वैसे मेरी सेहत को लेके थोड़ा सा ज़्यादा चिंतित रहते हैं, इसलिए ये सारा काम मुझे नहीं करने देते कि बार बार तू लगी रहती है लगी रहती है। लेकिन होता है ना कि हम औरतों को ही घर का पता होता है, आ, कौन से कॉर्नर पे कैसे हाथ चलाना है, कैसे सफाई की ज़रूरत है, ये सब हमें ही पता होता है। तो अगर हम इन चीज़ों की तरफ ध्यान नहीं देंगे तो घर का हाल तो बेहाल हो ही जाएगा। तो गैस <laughs> गैस तो सिंक को अच्छे से साफ़ करते करते ही उसकी जो टाइल्स हैं उसको भी अच्छे से साफ़ कर देना है, क्योंकि उन पे भी छींटे वगैरह पड़ते हैं, वहाँ से भी गंदगी बहुत आती है और हमेशा सूखा कपड़ा बाद में हमें ज़रूर लगाना है।
हर लेडी का काम करने का तरीका अलग होता है। हर लेडी अपनी किचन को बहुत साफ़ रखती है क्योंकि लेडीज़ को किचन से बहुत ज़्यादा प्यार होता है। मुझे तो बहुत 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 ज़्यादा प्यार है। चाहे वो मेरी पुराने वाली किचन रही हो या नई वाली किचन रही हो, उसकी सफाई मैं भरपूर करती हूँ क्योंकि मैं बहुत प्यार करती हूँ किचन से। किचन में हम लेडीज़ बहुत ज़्यादा वक्त गुजारती हैं। अगर वही साफ़ नहीं है, उसी में कॉकरोचेज़ हैं, उसी में मक्खियाँ भिन भिना रही हैं तो बहुत गुस्सा आता है है ना? तो थोड़े से एफर्ट्स तो करने पड़ेंगे। अगर आप इन टिप्स को फॉलो करते हो तो आपकी किचन में कभी भी कॉकरोचेज़ नहीं आते हैं, कभी भी मक्खियाँ नहीं आती हैं और जगमगाती रहती हैं, आप भी खुश रहते हैं। जब भी किचन में एंट्री होती है, किचन साफ़ हो तो बंदा खुश रहता है। इन टिप्स को फॉलो करने से अगर आपकी ड्रेनेज सिस्टम साफ़ है ना तो गाइज़ उसमें कभी भी कॉकरोचेज़ और स्मेल नहीं आती है। ये ना मैंने हरित्वी की पुरानी टी शर्ट ले ली है, क्योंकि ये कैबिनेट्स पे है सिर्फ माइका, तो इनको ना इससे साफ़ कर दो, बहुत अच्छे से साफ़ होते हैं। बट हरित्वी मेरी जान ले लेगी आती। और आज सुबह सुबह ही मैंने एक काम कर लिया है, बेडरूम वगैरह क्लीन मैंने ना पिछले कल कर लिए थे। इनके आने, जब इन्होंने आना था ना, शाम को आना था, तो मैंने सुबह सुबह बेडरूम्स वगैरह सारे क्लीन कर लिए थे, बस किचन रह गई थी, अब वो कर लूँगी। तो बस इसी तरह आज मैंने सुबह सुबह जस्ट 15-20 मिनट लगा के अपनी किचन को चमका दिया। मिस्टर बहल से मुझे बाद में थोड़ी सी जो है वो डांट सुननी पड़ी, लेकिन चलता है, वो भी डांट में जो है वो प्यार छलकता है, फिर बहुत अच्छा लगता है कि वो मुझे लेके इतने मतलब टेंशन में रहते हैं, लेकिन मुझे ना बहुत अच्छा लगता है अपनी किचन को जगमगाते हुए रखना। और इस कॉर्नर का आप सब पूछते हो, मैं कभी आपको बताऊंगी। ये हमारी किचन में था, सीढ़ी थी एक्चुअली, ये किचन ऐसे बनी हुई, यूज़ में नहीं थी, आ, लेकिन कहते हैं ना इसके भाग्य में लिखा था कि मीनू इसे रगड़ के चमकाए, तो ये मेरे भाग्य में आ गई। तो ये सीढ़ी के नीचे कुछ नहीं बन रहा था, तो हमारी किचन में पेंट्री भी नहीं बन सकती थी, तो मैंने इसी को थोड़ा सा पेंट्री टाइप बना लिया था। और इसी के साथ साथ मैंने पूरी किचन को साफ़ कर लिया, फ्रिज को भी साफ़ कर लिया। I hope आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। Thank you very much guys, bye bye, शुक्रिया।